जब भी कभी घी बना रहे हैं तो कढ़ाई में काफ़ी घी लगी रहती है, उसको साफ़ करने में होती है दिक्कत। तो उसी में थोड़ा घी और मिला दीजिए निकालने के बजाय, और उसमें मिलाइए थोड़ा सा शुगर पाउडर और बाजरे का आटा, थोड़ा गेहूँ का आटा, थोड़ा मैदा और coconut. Coconut घिसा हुआ जो आता है पाउडर वो, और उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा मिलाइए वनीला एसेंस और या फिर कस्टर्ड पाउडर, दोनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल है वो मिलाइए और उसको फिर से मिक्स कर लीजिए ड्राई सारे चीज़ों को। और इसमें काफ़ी घी है मेरी, घी काफ़ी होना चाहिए क्योंकि इसमें मैं सोडा नहीं डाल रही हूँ। और फिर इसको डो बनाना है दूध से, तो ठंडा दूध यूज़ करना है धीरे धीरे देखते हुए, और बहुत ज़्यादा इसको नीड नहीं करना है, बस एक साथ मिला के ये आप देख सकते हैं इस तरह से डो हमारा बन जाना चाहिए कि वो एक बाइंडिंग आ जाए उसमें। उसके बाद उसका शेप अपने अकॉर्डिंग, तो मैंने ऐसे थोड़े से cookies की शेप में रखे हैं और फिर उनको दोनों की दोनों तरफ से या तो आप तिल लगा लीजिए या ड्राई फ्रूट्स दबा दबा के थोड़ा उनको मैंने छोटे छोटे करके रखे हैं और फिर उसको लगा दिया। इस तरह से सारा मैंने cookies तैयार कर ली हैं और Thekua कह सकते हैं, लेकिन ये बेक करके मैं बना रही हूँ इसको, क्योंकि cookies में क्या होता है हम घी को और शुगर को फेंटते हैं। इसमें मैंने फेंटा बिल्कुल नहीं है, लेकिन क्वांटिटी घी की काफ़ी है तो उससे काफ़ी खस्ता बन के आता है। और फिर इसे प्री हीटेड अवन में मैंने करीब 25 मिनट्स के लिए बेक किया है 180 डिग्री पे। और ये बहुत ही टेस्टी, ठंडा करने के बाद इसको खाइए, बहुत ही टेस्टी, हेल्दी है, बाजरे का है। और साथ साथ जो हमारी कढ़ाई थी वो भी साफ़ हो जाती है, सारा घी उसमें निकल के आ सकता है। तो इस तरह से आप जब भी घी बनाएं तो उसी कढ़ाई में आप या तो आटा अपना बना लें घर का, रोटी जो बना रहे हैं, तो काफ़ी कुछ उसमें से घी निकल जाती है। तो ये देखिए मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ, तो अंदर तक अच्छे से बेक हो गया है। ये किचन हैक और ये रेसिपी दोनों अगर पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.